हेलो दोस्तों, आपका Improve Learning with Aditya channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज है 19 जून और 19 जून से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि चीन से तनाव होने के कारण सेना ने कौन सा हाईवे आम जनता के लिए बंद कर दिया है? तो दोस्तों इसका आंसर है कश्मीर लेह हाईवे। ठीक है, अब आपको यहाँ पे कश्मीर लेह हाईवे की बात आई है तो पहले हम आपको बता दें कि लेह जो है वो लद्दाख की कैपिटल है। तो हम पहले इसके बारे में जान लेते हैं। ये देखिए, लद्दाख की कैपिटल है लेह, उपराज्यपाल है रामकृष्ण माथुर और केंद्र शासित प्रदेश यह बना 31 अक्टूबर 2019 को। अब हम बात करते हैं चाइना की। तो दोस्तों चाइना की कैपिटल है बीजिंग, चाइना के राष्ट्रपति हैं जी जिनपिंग, चाइना की करेंसी है रेनमिनबी और अभी चाइना अपना पहला मंगल मिशन प्रारंभ कर रहा है जिसका नाम है तियानवेन वन। और अभी चीन ने नई डिजिटल करेंसी भी लॉन्च की है जो थी DEEP अर्थात डिजिटल करेंसी इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट। तो इतना आप लोग चीन से रिलेटेड याद रखिएगा। चलिए आपको हम थोड़ा सा कश्मीर के बारे में फैक्ट बता देते हैं। ऐसा लोगों का मानना है कि जिस क्षेत्र पे कश्मीर है वहाँ कभी झील हुआ करती थी, इसीलिए कभी-कभी क्या होता है कश्मीर का नाम कई शब्दों के अनुवाद के बाद निकला है जो कि पानी से संबंधित है। अगर हम कश्मीर के प्रति व्यक्ति आय की बात करें तो वो लगभग है नौ हज़ार सात सौ चौवन रुपये जब 2014 की आय गणना हुई थी, जो कि बिहार से काफ़ी ज़्यादा है। आपको बिहार की प्रति व्यक्ति आय बता दूं तो सिर्फ आठ सौ छिहत्तर रुपये थी 2014 की गणना के अनुसार। दोस्तों कश्मीर के इतिहास की बात करें तो इसके एक भाग पर पाकिस्तान का कब्जा है जिसे हम गुलाम कश्मीर कहते हैं, और जो दूसरा भाग है उस पर चाइना ने उन्नीस सौ बासठ में कब्जा कर लिया जिसे अक्साई चीन कहते हैं। तो इतना आप लोग इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी IAEA अर्थात इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने किस देश पर अपने परमाणु स्थलों का परीक्षण न करवाने का आरोप लगाया है? तो दोस्तों अभी IAEA ने आरोप लगाया है ईरान पे कि वो अपने परमाणु स्थलों का परीक्षण नहीं करवा रहा है।
दोस्तों, अब यहाँ पे बात आई है ईरान की, तो हम ईरान के बारे में थोड़ा सा फैक्ट जान लेते हैं। दोस्तों, ईरान की कैपिटल है तेहरान। वहाँ की भाषा की बात करें तो है फारसी। राष्ट्रपति है हसन रूहानी और करेंसी है रियाल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी 25 अप्रैल 2021 को होने वाले अकादमी पुरस्कार के संस्करण को अभी स्थगित कर दिया गया है, यह कौन सा संस्करण संस्करण था? तो दोस्तों, यह तिरानबेवा संस्करण था। दोस्तों, अगर हम बानबेवें संस्करण की बात करें जो कि 13 जनवरी 2020 को इसकी घोषणा हुई, तो उसमें उसके जो विजेता थी उस फिल्म का नाम था पैरासाइट। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक की बात करें तो वो थे बोंग जून हो, वो भी पैरासाइट के ही निर्देशक थे। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो थे जॉकिन फोनिक्स, जिन्हें जोकर मूवी के लिए मिला था अवार्ड। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें तो रेनी जलवेगर, जिन्हें जुडी मूवी के लिए अवार्ड मिला था। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व मरुस्थली रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व मरुस्थली रोकथाम दिवस मनाया जाता है हर साल 17 जून को। अगर हम इस बार के थीम की बात करें तो दोस्तों 2020 की थीम है food feed and fibre, the link between consumption and land. इसका हिंदी में मतलब बताऊं तो भोजन, चारे एवं रेशों के लिए उपयोग, उपभोग और भूमि के बीच अंतर संबंधों को रेखांकित करना। इसके मनाने का उद्देश्य अगर मैं बताऊं तो भूमि के अपरदन को रोकना है, जनमानस से जो जल की बर्बादी होती है उसको रोकना है, खाद्यान्न की सुरक्षा के साथ ही जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र है उसके प्रति भी जागरूकता पैदा करना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनरेगा के तहत सबसे अधिक रोजगार देने वाला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों, मनरेगा के तहत सबसे अधिक रोजगार देने वाला राज्य बना है उत्तर प्रदेश। अच्छा, मनरेगा की बात करें तो मनरेगा का पूरा नाम है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। ठीक है, इसे 7 सितंबर 2005 को लागू किया गया था। इसमें सरकार क्या करती है, ग्रामीण परिवार के वयस्क लोगों को 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराती है और प्रतिदिन जो मजदूरी देनी होती है वो होती है 220 रुपये।
अब बात आई थी उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। तो, तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो जो उत्तर प्रदेश है वो भारत का सबसे बड़ा राज्य है। उत्तर प्रदेश से सीमा बनाने वाले राज्य हैं बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश। एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है, वो भी उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। तो कुल नौ राज्य हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाते हैं। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान भी उत्तर प्रदेश में ही स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी gateway lunar orbiting outpost programme काफ़ी चर्चा में रहा है, तो यह प्रोग्राम किस देश की स्पेस एजेंसी द्वारा संचालित हुआ? तो दोस्तों यह प्रोग्राम संचालित हुआ है नासा द्वारा, जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। अब यहाँ पे बात आई है अमेरिका की स्पेस एजेंसी की, तो हम इसे देख लेते हैं। नासा का पूरा नाम है National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना हुई थी उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को। इसका मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी और इसके प्रमुख है चार्ल्स बोल्डन। अब बात करते हैं हमें संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की। तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप, मुख्य न्यायाधीश हैं जॉन रॉबर्ट्स और करेंसी है यूएस डॉलर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किस देश के प्रधानमंत्री मुखमल्द कली आबिल गाजीएव ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो दोस्तों किर्गिस्तान के ये प्रधानमंत्री थे, इन्होंने ही अपने पद से अभी इस्तीफा दिया है। अब यहाँ पे बात आई है किर्गिस्तान की, तो चलिए किर्गिस्तान के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। किर्गिस्तान की कैपिटल है बिश्केक, इसकी आधिकारिक भाषा है रूसी और इसके प्रधानमंत्री हैं इगोर चौड़ीनो और इसकी करेंसी है सोम। इतना आप लोग इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी कोविड नाइन्टीन के कारण सबरीमाला मंदिर उत्सव रद्द कर दिया गया, यह मंदिर किस राज्य में है? तो दोस्तों यह मंदिर है केरल राज्य में। अब थोड़ा सा हम सबरीमाला मंदिर के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये सबरीमाला मंदिर हिंदुओं का एक प्रसिद्ध मंदिर है। मलयालम में सबरीमाला का अर्थ होता है पर्वत, क्योंकि यह पश्चिम घाट में पर्वत श्रृंखलाओं के घने वनों के बीच समुद्र तल से लगभग एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और यह भगवान अयप्पन का मंदिर है। यहाँ पर वर्ष में तीन बार आप दर्शन कर सकते हैं, जा सकते हैं।
एक है अप्रैल माह में, दूसरा है मंडल पूजा के समय और तीसरा है मकर संक्रांति के समय। इस मंदिर में आने वाले से पहले भक्तों को 41 दिन का कठिन व्रत रखना पड़ता है। इस मंदिर में छोटी कन्याओं के अलावा किसी भी औरत का प्रवेश वर्जित है। ये तो हुई सबरीमाला मंदिर की बात। अब हम बात करते हैं केरल के बारे में। तो दोस्तों, केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन, राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान, साक्षरता दर है अभी 96% और भारत का सबसे साक्षर राज्य है। इसके बाद जिस राज्य का नंबर आता है वो है मिजोरम, जिसकी साक्षरता दर लगभग 91.33% है। शांत घाटी तथा पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य भी केरला में ही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किस राज्य सरकार द्वारा फ्लेटेड फैक्ट्री मॉडल को अपनाने का फैसला किया गया है? तो दोस्तों, अभी उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा फ्लेटेड फैक्ट्री मॉडल को अपनाने का फैसला किया गया है। अभी फ्लेटेड फैक्ट्री मॉडल है क्या? दोस्तों, जो फ्लैटेड फैक्ट्री मॉडल होता है, इसके अपनाने से फैक्ट्रियां स्थापित करने के लिए भूमि की अवेलेबिलिटी आसान हो जाएगी, जिससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगा। आपको पता है, मैंने बताया था कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी कंपनियां हैं जो चाइना छोड़ रही हैं और वो भारत में अपना भविष्य देख रही हैं। तो उत्तर प्रदेश भी उन्हें अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए ये फ्लेटेड फैक्ट्री मॉडल लॉन्च किया है। दोस्तों, इससे क्या होगा कि जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये फैसला किया गया कि Uttar Pradesh state industrial development authority ऐसी फ्लैटेड फैक्ट्रियों का निर्माण करेगी जो कई फ्लोर की होंगी तथा जहां पर एक साथ कई नॉन पॉल्यूटिंग यूनिट कार्य कर सकेगी। अब दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किस बैंक द्वारा एमएसएमई के लिए सुरक्षा सैलरी अकाउंट को लॉन्च किया गया है। दोस्तों, पहले आपको एमएसएमई का पूरा नाम बता दूं तो है micro small and medium enterprises. तो दोस्तों, ये सुरक्षा सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है एयरटेल पेमेंट बैंक ने। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा मैं सुरक्षा सैलरी अकाउंट के बारे में बता देता हूँ। दोस्तों, एयरटेल पेमेंट बैंक के द्वारा ये बताया गया है कि जो बहुत ज़्यादा लोग हैं वो अपने श्रम शक्ति का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिन्हें वेतन के साथ सामाजिक और स्वास्थ्य लाभ नहीं मिल पाता है, ये लोग वित्तीय सुरक्षा से वंचित रह जाते हैं। तो ये जो अकाउंट है सैलरी सुरक्षा अकाउंट, विशेष रूप से इन्हीं उपभोक्ता समूह के लिए तैयार किया गया है। इस खाते के जरिए जो एमएसएमई और अन्य संगठन कैशलेस भुगतान करने में सक्षम होंगे और अपने कर्मचारियों को वित्तीय सुरक्षा भी मुहैया कर, करवा सकेंगे।
दोस्तों, हमारे जो एमएसएमई मिनिस्टर हैं वो हैं नितिन गडकरी जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईएमडी के विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत किस स्थान पर रहा है? तो दोस्तों, इस प्रतिस्पर्धा में भारत तिरालीसवें स्थान पर रहा है। अगर हम आईएमडी के पूरे नाम की बात करें तो इसका नाम है इंटरनेशनल मैनेजमेंट डेवलपमेंट इंडेक्स, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय प्रबंधन विकास सूचकांक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किसे खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो दोस्तों, अभी हिमा दास को खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। ये है हिमा दास और इन्हें ही अभी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। दोस्तों, इन्हें गोल्डन गर्ल भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने मात्र 21 दिन के अंदर भारत को 6 स्वर्ण पदक दिलवाए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी किस देश ने अपना पहला गैस एक्सचेंज आईजीएक्स लॉन्च किया है? तो दोस्तों, अभी अपने देश भारत ने पहला गैस एक्सचेंज आईजीएक्स लॉन्च किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में ऑपरेशन डेजर्ट चेज किस राज्य द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो दोस्तों, ये ऑपरेशन डेजर्ट चेज प्रारंभ किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। दोस्तों, अगर ऑपरेशन डेजर्ट चेज की बात करें तो ये एक एंटी जासूसी ऑपरेशन है जिसे सैन्य इंटेलिजेंस द्वारा प्रारंभ किया गया है। इसमें कई लोगों को आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम 1923 के तहत गिरफ्तार किया जा सकता है। दोस्तों, इस ऑपरेशन का उपयोग करके अनेक अन्य देशों में जैसे हांगकांग, यूके, म्यांमार, सिंगापुर और मलेशिया में बहुत सारे ऐसे लोगों को भी गिरफ्तार किया गया जो कि जासूसी कर रहे थे भारत की। तो ये ऑपरेशन इन लोगों के खिलाफ सैन्य इंटेलिजेंस द्वारा प्रारंभ किया गया है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा।
देखने तो मैं डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जून महीने के सारे करंट अफेयर्स को देख सकते हो।
तो मैं डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जून महीने के सारे करंट अफेयर्स को देख सकते हो।